नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में।
Thanks for watching.
आज हम बना रहे हैं दो तरह का cushan cover.
Thank you.
इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए मैं आज आपको इसको बनाने का तरीका बता रही हूँ। इस पर आप बीच के अंदर ये बटन जो है वो आप कोई भी कलर का लगा सकते हैं स्टिच करके, और इसको लगाना भी बहुत आसान है। तो चलिए इसको सबसे पहले पेपर पे कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है ये पेपर, और ये पेपर है 15 स्क्वायर 15 का। तो आप इसको चेक कर सकते हैं सबसे पहले, क्योंकि 14 स्क्वायर 14 का हमें कुशन बनाना है। और ये दो फैब्रिक लिए मैंने, एक पिंक कलर और एक फिरोजी कलर का, और साटन के एक फैब्रिक है ये। तो आप साटन के यूज़ करेंगे तो उसमें थोड़ी शाइनिंग रहेगी। कोई भी कपड़ा आप यूज कर सकते हैं। सबसे पहले ये देखिए 15 स्क्वायर 15 है, और ये जो कुशन तैयार रहेगा वो रहेगा 14 स्क्वायर 14 का, क्योंकि जो भी कुशन होता है वो स्क्वायर में होता है। अब इसको इस तरह से 4 फोल्ड में मैंने फोल्ड कर लिया है। एक पेपर को हम हटा देते हैं, 15 स्क्वायर 15 का रखेंगे, और दूसरे को हम इस तरह से 4 फोल्ड में फोल्ड कर लेते हैं। इसके 4 घट लगाने के बाद आप इसके 4 पार्ट्स कटिंग कर लें। तो इस तरह से मैंने इसको 4 फोल्ड में फोल्ड कर लिया है। और अब आप इसको कट कर लें, और 2 पार्ट्स हमें पिंक कलर के कट करने हैं और 2 पार्ट्स हम फिरोजी कलर के कट करेंगे। तो दोस्तों आज की हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, comment कीजिएगा। जो एक पार्ट्स हमने कटिंग किया है उसको हम चेक कर लेते हैं कि हमारा जो पार्ट्स हमने कटिंग किया वो बराबर है ना। तो जो हमारा फ्रेश पेपर था 15 स्क्वायर 15, उसको हम 4 फोल्ड में फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर ये एक पीस रख के चेक कर लेंगे कि ये बिल्कुल बराबर है। तो आप देख सकते हो बिल्कुल बराबर है ना। तो अब ये बिल्कुल बराबर है। तो अब देखिए ये मैंने पिंक कलर का कटिंग किया है। एक साइड से बिल्कुल भी एक्स्ट्रा नहीं लेना है, और जो दो साइड जॉइंट करने वाली है उसको हम एक्स्ट्रा लेंगे आधा आधा इंच। तो मैंने दो साइड से आधा आधा इंच इसको एक्स्ट्रा ले लिया है, और जो मैं ओपन कर रही हूँ, कट कर रही हूँ, इस साइड से बिल्कुल भी एक्स्ट्रा नहीं लेना है, क्योंकि ये कॉर्नर की साइड है और कॉर्नर की साइड पे एक्स्ट्रा सिलाई नहीं होगी। तो यहाँ पे दोनों पार्ट्स आधा आधा इंच एक्स्ट्रा दो साइड में रखते हुए कटिंग कर लिए हैं, और इस तरह से एक फैब्रिक नीचे का कटिंग कर लिया है। तो ये हमारे ऊपर के पार्ट्स हो गए। अब नीचे के पार्ट्स के लिए इसको डबल करेंगे और डबल करके इसके दो पार्ट्स कर लेंगे। एक पार्ट्स को थोड़ा बड़ा कटिंग करेंगे और एक पार्ट्स को बिल्कुल इसके बराबर में कटिंग कर लेंगे। तो ये है हमारे कुशन के नीचे का पार्ट्स, बैक साइड का पार्ट्स। और इस तरह से मैंने दोनों पार्ट्स कटिंग कर लिया। आप देख सकते हो एक पार्ट्स को मैंने बड़ा कटिंग किया है, एक पार्ट्स को मैंने बराबर कटिंग किया है, क्योंकि इसको ऊपर नीचे करने के लिए ऐसे हमें चाहिएगा, ज़रूरत होगी। और अब हम इसको एक साइड से सब फोल्ड करके और यहाँ पे बिल्कुल पेपर के बराबर यानी 15 स्क्वायर 15 रखते हुए बाकी का जो है ऊपर नीचे कर रख के और स्टिच कर देंगे। सकते हो बैक साइड पार्ट्स को मैंने स्टिच कर दिया है, बैक साइड पार्ट्स बिल्कुल रेडी है। अब देखिए ये लेते हैं जो हमारा आगे का पार्ट्स है, ठीक है, और इसके ऊपर ये हमारे पार्ट्स जॉइंट होंगे। तो सबसे पहले इन पार्ट्स को हम अलग अलग जॉइंट कर लेंगे, उसके बाद इसके ऊपर स्टिच करेंगे। तो ये हमारा पार्ट्स हो गया इस तरफ का, और देखिए एक कॉर्नर से ये हमारी सीधी साइड होगी ना, तो ये यहाँ पे आएगा और ये जो आधा आधा इंच वो स्टिचिंग के लिए है। तो इसके ऊपर हम इसको यहाँ पे ऐसे स्टिच करेंगे तो इसके अंदर हमारी ये वाली साइड जॉइंट हो जाएगी। तो इसको हम जॉइंट कर लेते हैं, इसके ऊपर ऐसे रखेंगे और एक सिलाई लगा देंगे। तो अभी आप देख सकते हो जो आधा इंच एक्स्ट्रा लिया था वो यहाँ पे मैंने इसको जॉइंट कर दिया है और इसको हम इस तरह से ओपन कर लेंगे। हो गया ना, आधा साइड तैयारी हो गया। इसी तरह से हम इस वाले पार्ट्स को और यहाँ पे रखेंगे और इस तरह से रखेंगे, ठीक है ना। और इस वाले पार्ट्स को हम यहाँ पे ऐसे रखेंगे। अब यह सिलाई लगा देते हैं इन दोनों को, इसको इसके ऊपर ऐसे रखेंगे और ये वाली एक सिलाई हम लगा देते हैं। तो ये मैंने इसको इस पे स्टिचिंग ले लिया है, आप देख सकते हो हो गया है चारों। अब हम इनको लाएंगे इस तरह से बिल्कुल सेंटर पॉइंट पे, और ये जो साइड है ना ये वाली, क्योंकि हमने इस तरफ भी आधा इंच एक्स्ट्रा लिया था, इस तरफ भी आधा इंच एक्स्ट्रा लिया था और इस तरफ हमने कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लिया था। तो इसको इस तरह से करेंगे इसके ऊपर और बिल्कुल इस सेंटर पॉइंट को इस तरह से मिला देंगे, ठीक है ना। और यहाँ से ये सिलाई लगा देंगे और ये सिलाई लगा लेते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इस सिलाई को कर दिया है और बिल्कुल ये अपोजिट में रेडी हो गया है। अब हम जो नीचे वाला हमारा फ्रेश पार्ट है उसके चारों ओर इसके एक सिलाई लगा देते हैं। मैंने इसको चारों ओर से यहाँ से लॉक कर दिया है, स्टिच कर लिया है। और अब हम इसके ऊपर ये वाला पार्ट्स रखेंगे और हम इसके चारों ओर एक एक सिलाई कर देंगे। ये देखिए ऑन साइड पे और ऑन साइड का पार्ट्स रखेंगे और एक सिलाई लगा देंगे। इसके चारों ओर स्टिचिंग कर ली है, इस तरफ भी, इस तरफ, इस तरफ। अब हम इसको ऑन कर लेते हैं इस तरफ से। इसके कॉर्नर्स को पकड़ेंगे और इस तरह से कर देंगे और फिर इस कॉर्नर को पकड़ेंगे और इस तरह से इसको ऑन कर लेंगे। अब हम इसको कुशन के इसके अंदर जो है कुशन डाल देते हैं। जी दोस्तों, हमारा खूबसूरत सा कुशन बनकर के रेडी, आप देख सकते हो कितना बढ़िया बनकर के रेडी हुआ है और बस फटाफट में 10 मिनट में ये रेडी हो जाता है। तो आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, comment करें। Thank you.